हाँ जी, गुड इवनिंग। तो क्या चल रहा था सर? चल रहा था additional question, some new questions, yes. और आज का चैप्टर कौन सा? आज का चैप्टर है mutual fund. Mutual fund वैसे तो बड़ा सिंपल टॉपिक है और उसमें मैं ये कहूँ कि न्यू क्वेश्चंस है ही नहीं है तो बात बिल्कुल सही है, न्यू क्वेश्चंस नहीं है, mutual fund में हो ही नहीं सकता। हाँ, लेकिन क्या है, एक क्वेश्चन ऐसा आया था जिसमें बैक कैलकुलेशन था mutual fund का। अगर मैं कहूँ न्यू क्वेश्चंस के लिस्ट में 2018 के बाद एक ही क्वेश्चन है जो आपको करना है जी, वो क्वेश्चन आपको करना पड़ेगा। वो क्वेश्चन आपके सामने है, मैं करवा रहा हूँ वो क्वेश्चन, एक बार फोकस करोगे। ठीक है सर, आज की क्लास जल्दी जल्दी ख़त्म होगी? यस, आज तो कुछ है ही नहीं। तो ये वाला क्वेश्चन है सर जी, और ये एग्ज़ाम में आया था, और एग्ज़ाम में आया था, कब आया था एग्ज़ाम में सर? एग्ज़ाम में आया था नवंबर 2020, लास्ट ईयर की बात है। और सुनो भाई सुनो, न्यू सिलेबस में आया था। एक और दिक्कत है, न्यू सिलेबस। एक बार रीड करें क्या? हाँ सर, एक बार रीड करते हैं क्या लिखा है। लिखा Messrs Corpus and AMC on first April 2015 has floated दो स्कीम है, एक है डिविडेंड प्लान और एक है बोनस प्लान। ये सर इस टाइप का हमने किया हुआ है, यस। और इस टाइप के ऐसा नहीं कि एक क्वेश्चन, बड़े सारे क्वेश्चंस दे रखा है स्टडी मटेरियल में, पर उसमें हम इफेक्टिव यील्ड निकालते थे या एनुअल रिटर्न निकालते थे। यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ इफेक्टिव यील्ड दे दिया है और बैक कैलकुलेशन करके वो एनएवी बिगिनिंग का पूछ रहा है, मैं समझा रहा हूँ। तो बोले दो स्कीम, डिविडेंड और बोनस। एक्स एक इन्वेस्टर है और इन्होंने इन्वेस्ट किया है दोनों ही स्कीम्स में। The following details except the important है, इश्यू प्राइस नहीं दिया है, इश्यू प्राइस के अलावा सारी चीजें दे रखा है। अ, कब इन्वेस्टमेंट किया था? 1 अप्रैल 2015। कितने में एनएवी उस समय कितना था, एनएवी उस समय कितना था, यही नहीं दिया गया है बस। इसके अलावा बोले 31 दिसंबर 2016 को बोनस रेशियो है, ये बोनस प्लान है तो यहाँ बोनस 4 के बदले में 1, यहाँ डिविडेंड है 12%, यहाँ डिविडेंड है 10%, यहाँ बोनस है, यहाँ डिविडेंड है, और 31 मार्च का एनएवी दे रखा, 31 मार्च 2020, मतलब टोटल मिलाकर कितने साल? 5 साल। 5 साल तक उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया और फिफ्थ ईयर के एंड में एनएवी दे रखा है। डिविडेंड प्लान में है 49, बोनस में है 44, यहाँ तक ठीक है। एडिशनल डिटेल्स दे रखा है। इन्वेस्टमेंट है 9,20,000 रुपया जब उन्होंने 1 अप्रैल को इन्वेस्टमेंट किया होगा। डिविडेंड प्लान की बात हो रही है, यस डिविडेंड प्लान, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट है, ये डिविडेंड प्लान की बात है और ये बोनस, अगर मैं यहाँ लिख दीजिए ना सर तो ज़्यादा अच्छा।
यहाँ बात हो रही है डिविडेंड और यहाँ बात है बोनस, बोनस, ठीक है, ठीक है। तो जब हमने डिविडेंड प्लान में, अ, इन्वेस्टमेंट किया था 1 अप्रैल 2015 को, इन्वेस्टमेंट किया था 9,20,000, ठीक है, और एवरेज प्रॉफिट हम इतना कमा रहे हैं। This is average का मतलब क्या, this is annual average, 5 साल का एवरेज। अब एक बात, इसके अलावा क्या बोल रखा है, इधर 10 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट है, इन्होंने एवरेज यील्ड दे रखा है, एवरेज यील्ड 6.40। एवरेज का मतलब समझ रहे हो ना, हर साल का निकाला होगा उन्होंने। You are required to calculate the issue price, issue price निकालना है, एनएवी निकालना, और कब का निकालना है, 1 अप्रैल का एनएवी निकालना, बस इतना ही क्वेश्चन। स्टार्ट कहाँ से करें, समस्या ये है, हमें यूनिट्स पता करना पड़ेगा सब। कहीं भी किसी भी क्वेश्चन में नंबर ऑफ यूनिट्स नहीं दिया है। अगर हमें यूनिट्स पता लग जाए, हम जानते हैं इन्वेस्टमेंट कितने का, 9,20,000 का, यहाँ डिवाइडेड बाय डिवाइडेड बाय हम नंबर ऑफ यूनिट्स करेंगे तो यहाँ का एनएवी निकल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ भी इन्वेस्टमेंट कितना है, 10 lakh, divided by number of units करेंगे तो यहाँ का भी एनएवी निकल जाएगा। पर सवाल ये है कि हमें क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा, हमें नंबर ऑफ यूनिट्स चाहिए, कितने यूनिट्स। सर क्या हमें नेट एसेट्स पता लग सकता है, कहाँ का बेटे? सर अगर हमें यहाँ का भी नेट एसेट्स पता लग सकता है, इकतीस नेट एसेट्स एनएवी नहीं बोल रहा हूँ, पर यूनिट की बात नहीं कर रहा हूँ, टोटल नेट एसेट्स पता लग जाए तो हम 49 से डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ यूनिट्स निकल जाएगा। और एक बार हमें यहाँ का भी अगर यूनिट्स पता लग जाए ना यहाँ का, तो बैक कैलकुलेशन से हम यहाँ के यूनिट्स तक पहुँच सकते हैं। सवाल कैलकुलेशन जो है वो बिल्कुल सिंपल है, हमें एनएवी निकालना है, पर एनएवी के लिए हमें नंबर ऑफ यूनिट्स चाहिए। ठीक है सर, अब सुनो मेरी बात, इन्वेस्टमेंट कितना किया था, 9,20,000। तो 9 लाख, अब सुनोगे सुनोगे बेटे, ये पहले मैं डिविडेंड की बात कर रहा हूँ, है ना, सॉरी, यहाँ इन्वेस्टमेंट कितने का हुआ सर? इन्वेस्टमेंट हुआ 9,20,000, ठीक। क्या आपने प्रॉफिट कमाया हर साल? यस। कितना प्रॉफिट कमाया सर? हमने कमाया two seven seven four eight point six zero. कितने साल तक कमाया? 5 साल तक। अगर 9,20,000 प्लस ये करते तो क्या यहाँ का नेट एसेट्स आ जाएगा? हाँ सर बिल्कुल आ जाएगा। कितना आएगा बेटे नेट एसेट्स?
Two seven seven four eight, two double seven four eight point six into five plus नौ लाख बीस हज़ार। तो सर ये आ गया rupees one zero five eight seven four three. क्या हमें यहाँ का एन ए वी मालूम है? किसकी बात हो रही है? डिविडेंड की है फोर्टी नाइन। तो क्या हमें नंबर ऑफ यूनिट्स पता लग सकता है? डिवाइड करने से आ जाएगा sir, yes, divided by forty nine. तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया है two one six zero seven. पर वो जो यूनिट्स आया है बेटे two one six zero seven, वो यहाँ का आया है two one six zero seven, और मुझे यहाँ तक पहुँचना है। पहली बात, वैसे इसमें भी वैसे ही निकलेगा, हालांकि कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैंने यहाँ था और ये जो प्रॉफिट कमाया इसको ऐड कर दिया तो नेट एसेट्स आ गया, उसको डिवाइडेड बाय यहाँ के एन ए वी से किया तो नंबर ऑफ यूनिट्स आ गया, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब सुनो ध्यान से मेरी बात सुनो, अब मैं यहाँ का यूनिट्स पता करने की कोशिश करूँगा। ठीक सर, टोटल क्लोजिंग यूनिट्स कितना है? Two one six zero seven. ठीक सर, ये जो यूनिट्स इश्यू हुआ है, ये यूनिट्स जो लास्ट का, क्या इसमें डिविडेंड जो है उस किस्से को जो री इन्वेस्टमेंट कर रखा है उससे जो यूनिट्स खरीदा है वो भी इंक्लूड है? हाँ भाई हाँ। तो सर इस डेट में फिर से अब मैं जो बोल रहा हूँ, इस डेट में डिविडेंड कितना है? पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट डिविडेंड जो मिला उसको री इन्वेस्टमेंट करने से पहले यूनिट्स कितना था? मान लो यूनिट्स कितना था, x plus number of units. हमको, हम बात किसकी कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं कि डिविडेंड मिलने से पहले यूनिट्स कितना था, हमको नहीं मालूम, एक्स, और फिर डिविडेंड मिला, नंबर ऑफ यूनिट्स कितना है, एक्स। अब नंबर ऑफ यूनिट्स पे डिविडेंड नहीं मिलता, उसका फेस वैल्यू, और इसको हमने मल्टीप्लाई कर दिया, फेस वैल्यू एज्यूम कर रहा है दस, और उसका कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट को क्या लिख सकता हूँ मैं, पॉइंट वन फाइव। सर ये डिविडेंड का अमाउंट आ गया, हाँ, और इसको हमने री इन्वेस्टमेंट कर दिया, और इस दिन एन ए वी कितना था, फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव के हिसाब से हमने री इन्वेस्टमेंट कर दिया, सिंपल से। It means ये यूनिट्स कब की है, डिविडेंड मिलने से पहले, और ये क्या मिला, डिविडेंड, और उसको हमने री इन्वेस्टमेंट कर दिया फोर्टी फाइव, और टोटल मिलाकर फिर यूनिट्स कितना हो गया, one two one six zero seven. क्या इसको सॉल्व कर सकते हो? आपका मैथ्स कैसा है? सर मैथ्स हमारा बिल्कुल ख़राब है, L C M one one forty five x, आप देख लेना मैथ्स वगैरह।
plus ten one point five x two one six zero seven into forty five. तो सर ये आ गया nine seven two three one five. तो x is equal to nine seven two three one five divided by forty six point five zero. तो सर ये आ गया two zero nine one zero units. और ये यूनिट्स कहाँ का निकल गया? यहाँ का निकल गया two zero nine one zero. Simple maths, back calculation हो रहा है। तो two zero nine one zero ये यूनिट्स यहाँ था, यहाँ जो है यहाँ एक्स्ट्रा यूनिट्स कहाँ से आ गया? क्योंकि डिविडेंड मिला होगा। अब सीधा डिविडेंड यहाँ मिला तो यहाँ पहुंच जाओ, यहाँ। ठीक है, तैयार हो? यस। अब सुनना ध्यान से। तो सर यहाँ यूनिट्स कितना था? Two zero nine one zero पे आ गया, two zero nine one zero. ये बोनस, ये वाला बोनस जोड़ के है। तो इससे पहले यूनिट्स कितना था? X plus x into face value कितना है? दस इंटू दस परसेंट। और इसको री इन्वेस्टमेंट कितने पे करोगे सर? पचास रुपये के हिसाब से री इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। तो सॉल्व हो सकता है क्या? हाँ सर, आराम से सॉल्व हो सकता है। This is fifty x, LCM निकाल के कर लेना। X fifty into two zero nine one zero, तो ये आ गया one zero four double five double zero. तो क्या x की वैल्यू आ जाएगा one zero four double five double zero divided by किससे हो जाएगा? फिफ्टी वन से। तो ये यूनिट्स आ गए ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड और ये यूनिट्स यहाँ का निकल गया है ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो क्या अब यहाँ का भी यूनिट्स निकाल सकते हैं? हाँ सर, बिल्कुल आराम से निकल जाएगा। अब कैसे काम होगा सुनना ध्यान से। तो टोटल यूनिट्स कितना है? Two zero five double zero. X plus x into दस into point one two, dividend बारह परसेंट है। और इसको जो री इन्वेस्टमेंट करोगे कितने के हिसाब से करोगे? फोर्टी एट। तो forty eight x plus one point two zero x is equal to Nine lakh eighty four thousand, तो X is equal to nine lakh eighty four thousand divided by forty nine point two zero. तो सर यूनिट्स कितना आ गए? ट्वेंटी थाउजेंड। और इसके बीच में बोनस हुआ ही नहीं है, तो यहाँ यूनिट्स कितना होगा सर? यहाँ बीस हज़ार यूनिट्स होगा। और इन्वेस्टमेंट कितने का है? नौ लाख बीस हज़ार का। तो नंबर एन ए बी आ जाएगा नौ लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय बीस हज़ार यूनिट, नौ लाख बीस हज़ार डिवाइडेड बाय बीस हज़ार, आंसर फोर्टी सिक्स आ गया। इसका आंसर आ गया फोर्टी सिक्स। आसान काम था। सर क्या पहली बार में ये क्वेश्चन हमसे बन सकता था कि नहीं बनता? अगर एग्जाम में डायरेक्ट आता तो थोड़ा सा बंद बनाने वाले तो बना लेते, पर थोड़ा सा मुश्किल हो जाता। ठीक है सर, ठीक है जी, हाँ सर। आ, सर सजेस्टेड में भी आंसर दे रखा उन्होंने, टेबल में बना रखा, हमने अलग अलग कर रखा है। सजेस्टेड में भी आंसर कहाँ है सर? सजेस्टेड में ये उन्होंने उसी तरह से प्रॉफिट निकाला और ये निकाला 46 और उन्होंने टेबल में बांध दिया है। ठीक है, हमने अलग अलग कर लिया, फर्क नहीं पड़ता। अब बात किसकी करते हैं? Bonus plan. Situation bonus plan में भी वही होगी। आ, कितना लगाया था शुरू में? सर शुरू में लगा था दस लाख रुपए। यील्ड कमाया है कितना? 6.4 परसेंट पर एनम, एवरेज लिखा पर एनम, तो 6.4 point four into five, thirty two percent plus कर दो 32 परसेंट, तो 10 लाख लगाया था प्लस 32 परसेंट, तो यहाँ आ गया, यहाँ नेट एसेट्स आ गया तेरह लाख बीस हज़ार नेट एसेट्स। और यहाँ एन ए वी कितना है सर? यहाँ 44, तो क्या यहाँ नंबर ऑफ यूनिट्स निकल सकता है? यस। और यहाँ यूनिट्स निकल गया तीस हज़ार। ठीक है, हाँ बोलो। हाँ, अब यहाँ बोनस इश्यू हुआ है और ये तीस हज़ार जो यूनिट्स है ना, ये बोनस मिलाकर है। तो अगर मैं कहूँ टोटल यूनिट्स कितना है तीस हज़ार, एक्स प्लस बोनस से पहले का units one by five, X into one by five, मतलब अगर देखा जाए तो one point two zero X is equal to thirty thousand, तो क्या एक्स निकल जाएगा? Yes, thirty thousand divided by one point two zero.
और भी तरीके आप कर सकते हैं। तो यूनिट्स कितना आ गया? 25,000। तो यहाँ का यूनिट्स निकल के आ गया कितना? 25,000। अब और बोनस है कि यहाँ है, तो चलो काम कर सकते हैं इसमें। हम्म, तो भाई कितना यूनिट्स है बोनस के बाद? 25,000। ये 25,000 ऐसे आया, x plus x into one by four. तो सर ये आ गया one point two five x is equal to twenty five thousand. तो x is equal to twenty five thousand divided by one point two five. तो यूनिट्स कितना आ गया सर? यूनिट्स आ गया 20,000 यूनिट्स। तो क्या अब आसानी से काम हो जाएगा? यस। और इन्वेस्ट, इसके पहले तो कोई बोनस था नहीं, इन्वेस्टमेंट कितने का है? 10 लाख। तो 10 लाख डिवाइडेड बाय 20,000, तो रुपीस फिफ्टी। बोनस वाला आसान था, डिविडेंड वाला थोड़ा सा मुश्किल है, पर ठीक है, हो जाएगा। पचास रुपये एन बस यही एकमात्र क्वेश्चन है जो नया था, बाकी mutual fund में तो आप भी जानते होना ही नहीं था, बड़ा आसान टॉपिक है। सर अगला चैप्टर क्या चलेगा? अगला चैप्टर होगा एक बहुत इंपॉर्टेंट, और वह है सिक्योरिटी वैल्यूएशन। बॉन्ड है, इक्विटी है, उसमें थोड़े से क्वेश्चंस नए वाले थोड़े से ज़्यादा है, ठीक है। तो चलते हैं अगला चैप्टर कर, अगला जो क्लास अपलोड होगा वो इसी का होगा, सिक्योरिटी वैल्यूएशन, उसको मत छोड़ना गलती से, उसमें एक आध क्वेश्चन नहीं है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो उसको करना पड़ेगा। Thank you so much, bye bye.